एक बहुत प्रिय प्रसंग है मेरा स्वामी श्री हरदाज जी महाराज जब व्रंदावन में विराजते थे बिहारी जी प्रगट हुए थे प्रगट हुए प्रगट हुए कुछ महीने हुए थे बिहारी जी को अब तो कितने 500 वर्ष हो गए 500 वर्ष के आसपास हो गए बिहार पुर्जी स्वैम प्रकृूट हुए है। बड़े सुनदा ठाकृूर्जी है। सब दर्शन करने के लिधे आते थे। लाहोर के एक सेठ को पता चला कि शृधाम व्रंदावन में कुंझ विहारी प्रकृत हुए है। कुझ विहारी को अर्पित करने के लिए उस सेठ ने खस का इत्र मगवाया हमारी विहारी जी को इत्र की सेवा बड़ी प्रिय है और अभी गर्मियों के समय में तो चोबा खस जो बनता है न उसका जो गाड़ापन होता उसको चोबा कहते हैं वो बिल्कुल ऐसा तार जैसा होत आते हैं विहारी जी इत्र की तो एक लाहुर का एक सेठ था इत्र को इत्र उसने मगवाया मेहगा वाला खसका और स्वर्ण का भड़िया पात्र लिया उसमें इत्र लेकर के बिहारी जी को चढ़ाने के लिए निकल पड़ा लाहोर से इस्थिती ये बताते हैं कि महाराज उसके इत्र की सुगंधी है ऐसी थी कि वो जिस जिस नगर से निकलता था वहां के नगर के लोग अपने घरों में बैठे बैठे उस इत्र की सुगंधी का अनुभाव करते ते बोले भया ये सुगंधी कहां से आ रही है तब पताते बोले एक लाहोर का भगत है वो व्रंदावन जा रहा है विहारी जी को इत्र चढ़ाने तो उसी के इत्र की मान आ गया कि मैं बहुत बड़ा इत्र लेके आया हूं सोने के पात्र में लेके आया हूं मेगा वाला इत्र है वरंदावन के लोग सब लोग प्रसंद हो जाएंगे भाई ऐसी वस्तू ठाकुर जी को किसी ने नहीं अर्पित की जैसे ये लेके आया है जैसे निदिवन करो तब तक क्या करोगे तो यमना जी पर स्वामी शीहरदाज जी महाराज अपनी मानसी सेवा में बैठे हैं तो महां जाके स्वामी जी को प्रणाम कराओ उसको पता नहीं था मानसी सेवा किसे कहते हैं स्वामी शेहरदाज जी महराज मांसी में बैठे थे आज भी मैंने अपने नित्रों से इस भरी सर्दी में भी व्रंदावन के संतों को पसीने में लत्पत देखा है मांसी सेवा में वो किसी स्थती में होते हैं उनका देह महां होता है अंदर ही अंदर कुछ कुझ की लीला चल रही है। उसको थोड़े अपने इत्र का मान था, उसने स्वामी जी को परणाम किया और थोड़ा समीपना इत्र रख दिया, और इत्र का ढगकन और खोल दिया, उपर से की सुगंधी आ जाए, तो इस्वामी जी के नित्र खोलेंगे, तो यह पूछेंगे, भईया, सुगंधी कहां से आई, तो मैं बताऊँगा, मैं लेकि आया हूँ, और स्वामी श्री हर्दाश जी मारा थोड़ी देर तो चिंतन करते रहा है, तोड़ी देर में ना जाने, क्या हुआ, ऐसे रेत को आसपास अतने खोजने लगे, कुछ खोदने लगे, तभी वो इत्र के पात्र पर उनका हाथ पड़ा, उन्होंने उठाया, उठा करके सीधा उसको यमनाजी में फेंग दिया, पूरे इत्र को स्वर्ण के पात्र के से फेंग दिया, भक्त तो देखता रहे गया, इतने महगे पात्र में लेकर के आया मैं, और अभी ठाकुर जी को चड़ा भी नहीं था, और ये बाबा ने फेंग दिया, एक बार भी ये विचार नहीं किया, कितना महगा है, क्या है, ये कैसी इस्थिती है, वो स्वामी जी एरदाश जी को पकड़ने के लिए, कुछ पूछने के लिए जाने लगा, तो वैश्ण वह नो रोक दे बोले, अभी स्पर्श मत करना, स्वामी जी मान सी मैं, अब उसको क् नहीं कर पाया, ये बाबा ने पूरा फेक दिया यमना जी में, मनी मन सोच रहा था, अभी चला जाओंगा बापस, और जीवन में कभी ब्रंदावन नहीं आओंगा, तभी स्वामी जी हरदाश जी महराज के नित्र खुले, प्रणाम किया, और प्रणाम करके जब नित्र ख खुल गए, दर्शन करके आओ, भक्त बोला अब इत्र तो गया नहीं ठाकुर जी को इन से क्या पूछूं, मैं इतने भक्त खड़े हैं उनके, इतने सेवक खड़े, इनके सामने क्या बोलूं, बिहारी जी को दर्शन करके, महीं से ही निकल जाओंगा, आओंगा ही नहीं ल तक तक बिहारी जी के अंग से वो इत्र चुचा रहा था, थोड़ी पर मानो जैसे वो इत्र नीचे टपक रहा हो, उसका देह कंपाइमान होने लगा, बिहारी जी को प्रणाम किया, दौड करके स्वामिश हरदाश जी के पास गया, बोले मैं आपकी लीला समझ नहीं पाया आपने मेरे इत्र को यमना जी में प्रवायत कर दिया, यमना जी में फेक दिया, तो फिर निधिवन में वो इत्र ठाकुर जी को कैसे पहुँचा, वहां कि सगन कुझ लताओं पर इत्र की बूंद क्यों है, वो सुगंद से क्यों सुगंदित हो गया पूरा निधिवन, और आज उसके हिरदे के भाव के लिए उजागर किया, बोले अरे लाला तो कहा बताओं, मानसी में आज शामा शाम डोनों होरी खेलाये, तो किاشोरी जी के पक्षकों मेहत हो, इतने महीं लाला ने जोर की बिचकारी मारी किषोरी जी पे किषोरी जी पूरी रंग गई जो मुसर बोली शकि सुन ऐसा चटक रंग लेके आ कि आख कारे को और कारो कर दूँ तभी मैं खोजबे के काजे निकर हो कि वहीया कहीं कोई चटक रंग मेरे इतने महीं तेरे द्वारा अर्पित वो इतने मेरे हाथ में आगे हो मैंने किशोरी जी को दे दियो और किशोरी जी ने शाम सुंदर पर फैंक दियो और ठाकुर जी को अर्पित आगे हो खुलकुंज बिहारी लाले की श्रिवर्णावन बिहारी लाले की